तुम से अपना ये वादा है मेरे वतन तुझ से तेरे अंधेरे में काएंगे हम पाक खुने शहीदा की हमको कसम भूल हर सुमन के किलाएंगे हूँ जिव योईज शेबाज शरील साब अपने जल्सका की तरफ पहुंशे थे कि रस्ते में ट्राफिक का बेतहाशा रश्ट था कि जिसकी वरे से उनके लिए मजीद आगे जाना नामुम्किन था और उन्होंने मेट्रो बस पे जाने का फैसला किया है और अतराफ में सड़क की दाईं तरफ बाईं तरफ लोगों का हुझूम है रश है और सभी शेबाश शरीफ साहब को एक नजर देखना चाह रहे तो उनसे बात करना चाह रहे थे और शेबाश शरीफ साहब जब अभी यहां पर मेट्रो स्टेशन पर आए हैं तो उन्होंने बकाइदा मेट्रो बस का टिकेट लिया है और वो टिकेट लेने के बाद मिया मुअ मुअमाद शभाशरीद सांब यहाँपर आकर ज्शेर लंगे मिया साथ लूतibles मेट्रो बस गुजर रही हैं आपकी गाड़िया जो हैं वह इस रश Regional मैं आगे नहीं जा पा रहे हिए मेट्रो को फोकेस मिल रही है ना मैं यही कहा करता था एक दिनाएगा अप मेट्रो फ्री ओफ एनी इंपेडिमेंट चल रही होगी और जो शोफर दिन गाड़ियां वो ट्राफिक मेरती होगी आज गोई हुआ मेरी बात सच हिसापत होगी जी आपने देखा कि मेट्रो बस जो है वो यहां से चूब के पास्तानी गुजर रही किया और ट्राफिक जो है वो फसी इथी इस उसमत मेट्रो बस पर से जाने का जो फैसले किया कि आप यहां सब्सक्राइब का घ्रड़ाइब किलों आपके। गजाए गजाना लिटिकों सब्सक्राइब जिंदा अपने मेट्रो पस बनाइए और आज मिया साफ़ भूल अच्छे पन्दे आ लापक इनको जिंदगी दे इनको पुरी नज़र से बचाये यहां परिशियमें आपके दिगाराने चाहनगा, कि इवर आप देखिए कि क्या आलम है फ्बारातिं हो जोग यहां दर बें कितनी बड़ी तादाभ में मौजूद हैं और सब यह दो नियाँ साथ के नारे लगा रही हैं इजिस प्टेख पाजिन चेह राया, चेह लाया. शिरिफ सब अब इन लोगों के हुजूम में से होते हुए दुबारा अपनी गाड़ी की तरफ जा रहे हैं क्योंकि यकिनन एक बहुत बड़ा सिक्यूरिटी हाजर्ड है और चारों अतराफ में स्टेशन के यहां पर अवाम का बहुत बड़ा हुजूम है चलिए चलकर आगे कभी तुझ पे हम चान देकर भी लेंगे तुझे हम बढ़ा है यह सब को अधियर आपने से पहले भी बहुत सी रालीज देखी होंगी जैसे के पाकिसान डेरिगन साफ के चेमिन इम्रान खान साब ने राली निकाली थी उसमें वह अपने ट्रॉक पे सवार थे और आज सु चबश्यूरी रखवर पहले मेत्रो बस पे जाने लगे लेकिन मेट्रो बस की आने में कुछ ताखीर थी तो उन्होंने रिक्षे पे जाने का फैक्सला किया और अब हमारे सामने रीक्षा है जिस पर चबश्यूरीफ साब सफर कर रहे हैं और अपनी मंजिल की जाने बढ़ जो कुछ भी है वो है तुझ से मिला हर खुशी जिन्दगी बिल्कोल अगर कोई ओर ऐसा कोई वजीरिया आला तो होता तो वो कभी भी दिक्षे में सफर ना करता और यह वाहिए शेर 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 इंशानला लातार ने लिक्षे पर काम यह दाएगा शेर और अब मैं यह देख रहा हूं यह अब यह मोटर साइकलों पर यह रैली है जो के आगे की तरफ बढ़ रही है और शेमाशरीफ साहब की सिक्यूरिटी जो के पहले गाड़ियों में सवार थी अब यही सिक्यूरिटी रिक्षे पर है खुदा यह अपनी दुआ अपना तन्मन यह धन है अमानत तेरी वक्त आया तो तुझ पे लुटाएंगे हम तुम से अपना यह वार देख रहे हैं कि शेमाशरीफ साहब रिक्षे में बैठे हुए है और अब यह रैली इसी फ्लाय ओवर पे बहुंच चुकी है कि जिसका इस्तता साबिक वजीर आला पंजाब शेबाद श्रीफ साहब की तरफ से किया गया था है हमें हमको मालूम है हमको एहसास है हम है बेदार और अक्मेनों पर यकी दिल में अपने वतन के वसी आस है हमको एहसास है जर्रा जर्रा तेरा तेरा जिसका यह सब यह सब क्या है आज पहली मरता इसा दिर्खा है कि एक पार्टी के सियासी लीडर एक लिक्शन में तो ट्राफिक जैम हो गया था पिर मैंने मेट्रोबस पर बैटने कुछ की में खाल को आगे जो जैम था उसके वाई से बस आगे नहीं आजए कि लीडर में और एक आम आदमी में कोई फर्क नहीं है को तफरीक नहीं है हम सब भाई हैं बलकुछ इंशालला सार मैं सारी जिनके आपको याद रखूंगा और मैं अपने आपको बहुत खुश किसमें समझता हूँ कि आपका साथ नसीब हुआ वोट सार आपको आपने सुना के साथ बतीर आला पंजाब शेबाज शरीफ साब ने जिस तरीके से सफर जो है वो तै किया एक रिक्षे पर और रिक्षे पर सफर करने के बाद फाइनली जाकर एक ऐसे पॉइंट पर अपनी गाड़ी में मुंतिकल हुए कि जहां पर उनकी सिक्यूरिटी गाड़ी रश में चुके वहां फसी में थी तो उसमें से निगल सेगे मुझे ये बताएं भाई आपनी हाज जो सब देखा किसे पहले आपने सब होते वे देखा है कभी संदगी पैले कभी नहीं लेगा है एक एक फैमिली मुझे नजर आ रही है फासले पर म हैं आपने देखा के साफिग वजी ये पारे में चाहिक पर में की पाकिसां चल पर करता हूं नहीं है कि शेबाद शरीफ साथ किस तरीके से यहां पर पहुंचे हैं सर इनका अंदाज मुझे तो बड़ा पुसंद लगा यहांने का शेरों की तरह आए तो शेरों की तरह यह जाए जाए उनका बिना उनने शेरों वाला काम कि ऐसा कभी कोई कर सकता दो करके दिखाया में कोई तो हमें उमीद है कि वो इक्तिदार में आके हमारे लिए बेहतर कर सकते हैं अधर में अधर इस बंदे की जिंदगी करें यह मारे लिए एक प्रिश्टा है मैं आप सब को एक बात बता हूं कि एंकर की मुझे तारीफ अची लेकिन मैंने आज जो सब होते देखा है यह मैंसोच में नहीं सकता है कि ऐसा होगा किए इससे पहले भी मैंने रैली कवर की हैं खांसाप मैंने रैली कवर की इसके अंधर एक बहुत उंचा ट्रक था जिसके अंदर चंद मीडिया के लोगों को जाने की जाहता थे बाकी सारे तरीक इनसाफ के लोग थे लेकिन वहाँ पर कोई भी लीडर इस तरह से सफर कभी करते हुए मैंने ने देखा तो यही हमारे लिए बहुत अच्छी मिसाल है बाबा आप क्या बोलोगे इस से अच्छा लीडर हमें और कोई भी नहीं मिल सकता यह सबसे बेहतरा लीडर है यह देखो सड़कों पार पैडल भी सबर करते हैं रक्षों में भी करते हैं इस से बहतर कोई और है लीडर नहीं हमारी नजर में नहीं है हमें शबाश श्रीफ साब से मिलके बड़ी खुशी हुई है हम वहाँ पे उनकी तस्वीरें ले रहे थे लेकिन तस्वीरें बैड़ लाग है कि काई नहीं उनकी लेकिन ये अच्छी बात है कि हम वो लिडर को देख रहे हैं जो रिक्षे में चल रहा है इतनी किसे में ना इमत है तो ना इंचाला होगी हमें बहुत खुश हुई है तो बहुत बड़ा सिक्यूरिटी रिस्ट था ये के एक लीडर जिन पर त्रेच मी है उन्हों ने बहुत दलेरी का फैसला था और उसके बाद वहां मेट्रो बस लोगों के रश में से निकलते हुए एक रिक्षे में सवार हुए और रिक्षे में सवार होकर अपनी मन्जिल अपने घर की तरफ पहुंचे आज के प्रोग्राम में हमारी ये कवरिश थी शबाज शरीफ साब की जलसों के हवाले से उनकी अवामी राप्ता मुहिम के हवाले से उमीद है कि आपको बसंद आई होगी आज के प्रोग्राम का वद खदम होआ चाता है अपनी अरार से अगाह करते रहें फिर मिलेंगे तब तक के लिए अलाने के बाद आए